हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल electrical hub में। दोस्तों, जो आज की वीडियो होने वाली है वो होने वाली है कि हम जो हमारा रेगुलेटर होता है उसको हम फैन में किस तरीके से कनेक्शन देंगे। दोस्तों, अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो अच्छी लगती है वीडियो को लाइक कर लेना और दोस्तों साथ में बेल आइकन का भी बटन दबा लेना, जिससे हुआ क्या मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे, क्योंकि मैं इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड ऐसी ही वीडियो अपलोड करते रहता हूँ। और साथ में दोस्तों मेरे चैनल में जो न्यू व्यूवर आ रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कम कर लें कर रहे हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर मेरे चैनल की वीडियो आप देखते हैं और आपके लिए कुछ ना कुछ फ़ायदेमंद होती है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि होगा क्या कि इससे मेरा भी मोटिवेट बढ़ते रहेगा और आपके लिए ऐसी ही वीडियो अपलोड करते रहूँगा। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो आज का टॉपिक ये है कि जो हमारे न्यू होंगे एकदम स्टार्टिंग लेवल पे, या कुछ लोग ऐसा भी होता है कि घर पे ही ये सब करने की कोशिश करते हैं, उन लोगों के लिए भी ये वीडियो है कि अगर आप किसी इलेक्ट्रीशियन को नहीं बुलाते हैं और ख़ुद ये काम करते हैं तो शायद आप वीडियो देख करके इसको कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ पे है क्या कि ये मेरा रेगुलेटर है और ये मेरा फ़ैन होता है। तो गर्मी का टाइम है, रेगुलेटर और फ़ैन दोनों ही इस टाइम पे बहुत ही ज़रूरी आवश्यकता वाली चीज़ें हैं। तो यहाँ पे देखेंगे हम ये फ़ैन में रेगुलेटर हम किस तरीके से कनेक्शन करेंगे, इसके बारे में हम यहाँ पे देखेंगे। तो सिंपली क्या करते हैं, हमारा मैं यहाँ पे एक डायग्राम बना देता हूँ। ये इस तरीके से हमारा दोस्तों बोर्ड होगा, मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। बोर्ड को जब आप उल्टा करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। ये ये हमारा सॉकेट हो गया और ये हमारा बटन के पॉइंट हो गए। ये ये अब मैं दूसरा कलर ले लेता हूँ यहाँ पर। ये मेरा सॉकेट हो गया, बटन हो गया। बटन में आपने देखा होगा कि यहाँ ये पूरा नीचे एक साथ लगे होता है और उसके बाद ये वाला इसके साथ लगा होता है। इस पर हमारा न्यूट्रल गया होता है दोस्तों, इसमें हमारा न्यूट्रल जुड़ा होता है और इस वाले पर हमारा फेस जुड़ा होता है, ये यानी लाइन जुड़ा होता है। मैं इस पर लाइन कर देता हूँ। ये नीचे जो हमारा स्विच होते हैं इधर इस एरिया पर हमारे लाइन जुड़ी होती है और इस वाले एरिया पे हमारा सॉकेट के एक पिन पर हमारा फेज जुड़ा होता है।
देख सकते हैं अगर हमारा फेस यहाँ पर जुड़ा हो, न्यूट्रल यहाँ पर जुड़ा हुआ है, फेस हमारा यहाँ जुड़ा हुआ है, जैसे ही हम स्विच ऑन करेंगे तो ये पॉइंट इसके साथ कनेक्ट होगा, तो हमारा फेस यहाँ से ये सॉकेट के दूसरे वाले पिन पे भी कनेक्ट हो जाएगा। यानी न्यूट्रल तो हमारा पहले से कनेक्शन था, फेस यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा, तो हमारा सॉकेट क्या होगा, चालू हो जाएगा। तो इस तरीके से हम न्यूट्रल और फेस को यहाँ कनेक्ट करते हैं। अब बात करते हैं रेगुलेटर किस तरीके से हम इसमें कनेक्ट करेंगे। तो आपने देखा होगा कि यहाँ पे ये रेगुलेटर जो होता है, ये कुछ इस तरीके से यहाँ पे हमारा रेगुलेटर होता है। ये नोब होती है इसको मूव करने के लिए, जो भी हम सिलेक्शन करते हैं जिस स्पीड पे। और रेगुलेटर के पीछे यहाँ पे देख सकते हैं ये इस तरीके की दो वायरें होती हैं, इससे ही हम इसको कनेक्शन देते हैं। सपोज करो कि हमारा फैन जो जुड़ा होता है दोस्तों, जो भी हमारी रूम की वायरिंग होती है, घर की वायरिंग होती है, फैन से भी हमारे दो वायर निकलते हैं, एक न्यूट्रल होता है, एक फेस होता है। जो न्यूट्रल होता है, जहाँ भी हमारा न्यूट्रल जुड़ा होता है फैन बॉक्स में या और कहीं, न्यूट्रल वहाँ जुड़ा होता है हमेशा। हमें इस न्यूट्रल को कुछ नहीं छेड़ना होता है, न्यूट्रल इसके साथ जुड़ा होता है, ये जहाँ से भी आ रहा होगा वहाँ जुड़ा होगा, इसको नहीं छोड़ छेड़ना है। छेड़ना जो हमने इसको है, ये ये फेस हमारा यहाँ आके कनेक्ट हो रहा था स्विच के ऊपर। ये मेरे दोस्तों यहाँ पे ये सब स्विच हैं, ये ये सब स्विच हैं यहाँ पे, ये सब स्विच हैं। अब देख सकते हैं इधर से हमें ये इधर से हमें न्यूट्रल फैन पे यहाँ पे देख सकते हैं हमारा सीधा चला गया है। और जो फेस होता है हमारा लाइन होता है, जैसे ही हम बटन ऑन करेंगे ये इसके साथ अटैच होगा और फेस भी हमारा सीधे चले जाएगा, जिससे हमारा फैन क्या होगा, चालू हो जाएगा। अब हमने क्या करना है, इसमें रेगुलेटर को हमने अटैच करना है, तो वो किस तरीके से करेंगे उसको मैं आपको बताऊंगा। तो सिंपली हम क्या करते हैं, मैं इसको यहाँ पे कट कर देता हूँ ये। तो हम सिंपली क्या करेंगे, इस रेगुलेटर को, हाँ तभी मैंने यहाँ पे एक जगह छोड़ दी है, इस रेगुलेटर को हम यहाँ पे कनेक्शन दे देंगे। ये हमने देख सकते हैं यहाँ पे हमने रेगुलेटर का कनेक्शन दे दिया है। तो रेगुलेटर में दो वायर होती हैं, जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे बताया था। ये मेरी नोब हो गई घुमाने वाली। तो जो रेगुलेटर की दो वायर होती है दोस्तों, इसमें से एक वायर हम देंगे इधर जहाँ हमारा फैन की वायर लगी थी। हम एक स्विच में से फैन की वायर को रिमूव करेंगे, जैसे ये वायर हमने रिमूव कर दी जो कि यहाँ पे लगी हुई थी ऐसे तरीके से, इसको हम निकाल देंगे और बिल्कुल फ्री कर देंगे। और उसके बाद रेगुलेटर लगाएंगे, और रेगुलेटर जहाँ पे भी आपका फिट होता है वहाँ पे रेगुलेटर लगाने के बाद जैसे ही हम regulater लगाएंगे उसकी एक वायर हम स्विच के ऊपर देंगे जहाँ पर फैन की लगी थी। अब देख सकते हैं जैसे ही हम स्विच ऑन करेंगे तो ये हमारा फेस यहाँ से होते हुए regulater के अंदर चले जाएगा और regulater के अंदर जा कर के हम regulater की इस करंट कितना बाहर निकालना है उसके हिसाब से जो दूसरी वायर होती है regulater की उसको हम फैन के साथ जोड़ देंगे और यहाँ पे हम टेपिंग कर देंगे। अब होगा क्या, यहाँ पे देख सकते हैं ये हमें न्यूट्रल हमें डायरेक्ट मिल रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं न्यूट्रल हमें डायरेक्ट मिल रहा है और जो फेस है लाइन है हम जैसे ही स्विच ऑन करेंगे वो यहाँ आ जाएगा। और जैसे ही उसके बाद हम स्पीड में कंट्रोल करेंगे इस नोब के थ्रू कितनी स्पीड में चलाना है, एक दो तीन, तो ये फेस का उतना ही वोल्टेज फ्लो होने देगा ये आगे, तो हमारा फैन क्या होगा उतने ही स्पीड से चलेगा। वन पे ये वोल्टेज कम फ्लो होने देगा, टू पे थोड़ा ज़्यादा, थ्री फोर फाइव ऐसे आपको बढ़ते हुए लास्ट में फुल वोल्टेज ये जो सबसे फुल स्पीड होती है ये आपस में इसको शॉर्ट कर देगा पूरा, यानी जो इधर से आ रहा है वो ही इधर से निकल जाएगा। इस तरीके से ये वर्क करेगा। और जब आप कम स्पीड में चलाएंगे तो ये यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप कर देगा और यहाँ से हमारे कम वोल्टेज आगे को बढ़ेंगे। इस तरीके से दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, regulater को यूज कर सकते हैं, अपने बोर्ड में खुद से लगा सकते हैं। और दूसरी बात ये भी है कि आपका regulater कई बार ऐसा होता है कि हम कोई स्विच खोल देते हैं। मैं अभी दिखाता हूँ, एक मिनट। सपोज करो कि यहाँ पे ये बोर्ड यहीं तक है और regulater के लिए हमारी जगह नहीं होती है, तो हम क्या कर देते हैं, इस वाले स्विच को खोल देते हैं, ये इस वाले स्विच को खोल देते हैं और बोर्ड में हमारा कोई भी स्विच खाली नहीं होता है। तो हम फैन वाला स्विच उसको हम खोल देंगे तो हमारा कुछ इस तरीके से कनेक्शन जो लाइन है वो यहाँ से आके यहीं तक आएगी। अब आगे को तो हमारा regulater इसमें हम फिट करेंगे स्विच में, तो इसका कनेक्शन कैसे करें सिंपली देख सकते हैं। इसमें भी regulater में दो वायर होंगी, एक वायर को आप सीधा इसके नीचे इनपुट कर देंगे, ये इस लाइन पे जो नीचे फेस है इस पर डाल देंगे regulater की एक वायर, और regulater की जो दूसरी वायर है उसको इसके साथ डाल देंगे। अब क्या होगा, आपके फैन के लिए कोई भी स्विच नहीं है। ये तब है, तब कर सकते हैं जब आपके बोर्ड में कोई स्विच एक्स्ट्रा अवेलेबल ना हो जहाँ पर regulater लगा सकें। जैसे अगर आपका regulater पहले से लगा हुआ है, ख़राब है, तो उसको तो सिंपली आप बदल सकते हैं, लेकिन regulater ही नहीं है बोर्ड में और एकदम नए तरीके से लगाना है तो उस केस में दो बनते हैं आपकी, या तो regulater के लिए जगह है आप स्विच भी यूज कर सकते हैं और regulater दोनों को ले सकते हैं, या आपके उसमें जगह नहीं है तो स्विच को निकाल के regulater fit करेंगे।
तो ये वो वाला केस है। उस केस में क्या करेंगे, इसका बटन नहीं बनेगा, आप स्विच नहीं बनेगा, तो रेगुलेटर की जो एक वायर होती है नीचे फेस में डाल देंगे और दूसरी वायर जो होती है वो सीधे फैन के एक वायर में जोड़ देंगे, जिसमें आपका पहले यहाँ पर कोई ये फैन की वायर ये वाली पहले यहाँ कहीं डली होगी। इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, अपने बोर्ड में खुद रेगुलेटर को बदल सकते हैं, रेगुलेटर को लगा सकते हैं, काफ़ी सिंपल और इजी तरीके से। दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मेरे नए व्यूअर हैं जो उनके सब्सक्राइब बहुत ही कम आ रहे हैं। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।